इसको थोड़ा सा संजीदा ले लें। इंडियन साजिश, इंडिया क्यों नहीं करेगा साजिश? तो इंडिया साजिश कर रहा है तो आपको यहां पर किस लिए मतलब ये क्या है, मतलब क्यों है आप?
तो हमारी इंटेलिजेंस कहाँ पे है, हम क्या कर रहे हैं? हम दूसरों पे बिल्कुल इल्जाम लगा रहे हैं, अमेरिका ये कर रहा है, इंडिया कर रहा है, अफगानिस्तान कर रहा है। Where do we stand sir?
I think आपकी ऑब्जर्वेशन बिल्कुल सही है कि Pakistan इस वक्त हालत जंग में है, तो हमें क्लियरली नजर आता है कि ये रॉ और एनडीएस का इसके अंदर हाथ है। इसमें वो टेररिस्ट ग्रुप्स जो हैं जो कि वहाँ पे मौजूद हैं अफगानिस्तान के अंदर और जिनको रॉ और एनडीएस मैनेज कर रहा है।
Pakistan के अंदर जो अभी आतंकवादी घटनाओं में अचानक तेजी आई है, इसके लिए Pakistan में भारत की खुफिया एजेंसी रॉ, अफगानिस्तान की खुफिया एजेंसी, अमेरिका की खुफिया एजेंसी और इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद पर आरोपण किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि यह भारत के कहने पर साजिश के अनुसार यह सब कार्रवाई Pakistan के भीतर हो रही है। लेकिन Pakistan में कुछ लोग अब यह भी सवाल पूछना शुरू कर दिए हैं कि अगर सब कुछ भारत ही कर रहा है, भारत के इशारे पर ही हो रहा है, तो फिर Pakistan की खुफिया एजेंसी ISI या अन्य खुफिया एजेंसियां क्या कर रही हैं? क्या है पूरा मामला, इस संबंध में आगे आगे देखते हैं वीडियो का अगला भाग।
अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि अब ये जो है इसको थोड़ा सा संजीदा ले लें। इंडियन साजिश, इंडिया क्यों नहीं करेगा साजिश? तो इंडिया साजिश कर रहा है तो आपको यहां पर किस लिए, मतलब ये क्या है, मतलब क्यों है आप? मतलब है कि उनकी साजिशों पे फिर उसके बाद यहां पे रोना पीटना है, इसलिए आपको रखा हुआ है, इतने सारे लोगों को पाला हुआ है इस रियासत ने। वो अकल की बात करो, एक वजीर आता है, दूसरा मुशीर आता है, तीसरा वो पिछली हुकूमत आती है, उससे पहले के लोग आ जाते हैं। वो कर क्या रहे हैं आप लोग? क्या तमाशा बनाया हुआ है?
हम्म।
इंडिया से चल रहे हैं, हाँ सौ फीसद इंडिया से चल रहे हैं।
हम्म।
मैं तो उसको बात को कह ही नहीं रहा कि इंडिया से नहीं चल, इंडिया से चल रहे हैं। सवाल ये कि आप क्या कर रहे हैं?
हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है ये।
मैं जब बहुत छोटा सा था ना, सोचे मैं इतना सा किस उम्र, कितने साल पहले होऊंगा, जब मैं इतना सा था तो अखबार पढ़ता था, उसमें खबरें आती थी, ऐसे करके मैं सोचता था।
हम्म।
उस वक्त तो मैं हैरान होकर मैं बड़ा इंप्रेस होता था कि भारत की सरहद क्रॉस करके आठ हसीनाएं जासूस Pakistan में दाखिल हो गई।
हम्म।
कहता था यार अच्छा अच्छा, लोग वो ऐसी चटपटी देख रहा था, अच्छा, अच्छा। मसला ये है कि अगर आपको पता है कि दाखिल हो गई तो फिर आपने क्या किया?
क्या किया?
अगर आपको पता है कि उन्होंने नाम डलवाया है जयशंकर ने, अच्छा आपको उनके बयान से पता, उससे पहले नहीं पता था। ओहो, उससे पहले पता ही नहीं था। उसे ये शर्त क्यों मान रहे हैं? वो जी उनकी है। ये शर्त क्यों? तहरीक लब्बैक, अच्छा क्या पाबंदी लगा दी, उन्होंने कहा है इसको पकड़ो, उन्होंने कहा इसको करो, उन्होंने कहा इसको करो। आखिर में क्या कह रहे? उन्होंने तो कुछ नहीं कहा, इंडियंस ने साजिश की है।
तो हमारी इंटेलिजेंस कहाँ पे है, हम क्या कर रहे हैं? हम दूसरों पे बिल्कुल इल्जाम लगा रहे हैं, अमेरिका ये कर रहा है, इंडिया कर रहा है, अफगानिस्तान कर रहा है। Where do we stand sir?
I think आपकी ऑब्जर्वेशन बिल्कुल सही है, मगर जैसे हमने पहले मैंने अर्ज़ किया ना कि इन टेररिस्ट ग्रुप्स को कोई ना कोई चला रहा है, कोई मैनेज कर रहा है, कोई डायरेक्ट कर रहा है, और वो मेरे नज़दीक और मेरे ख्याल में ये तो this is an open secret now कि एनडीएस और रॉ इसके अंदर इन्वॉल्व हैं और दूसरी होस्टाइल एजेंसीज भी इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। अभी हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि Pakistan इस वक्त हालत जंग में है और Pakistan में जितनी भी टेररिज्म है या तो वो एमिनेट हो रही है अफगानिस्तान से, या उसके जो स्लीपर सेल्स Pakistan के अंदर मौजूद हैं उनके लिंक्स भी डायरेक्टली अफगानिस्तान के साथ ही जुड़ते हैं। और जब हम अफगानिस्तान के अंदर देखते हैं कि ये लोग कौन हैं और उनके जो हैंडलर्स कौन हैं, तो हमें क्लियरली नज़र आता है कि ये रॉ और एनडीएस का इसके अंदर हाथ है। इसमें वो टेररिस्ट ग्रुप्स जो हैं जो कि वहाँ पे मौजूद हैं अफगानिस्तान के अंदर और जिनको रॉ और एनडीएस मैनेज कर रहा है। तो अब जब रॉ और एनडीएस इनको मैनेज कर रहा है तो ज़ाहिर बात है कि इंडिया जो है वो इनको मैनेज कर रहा है, इनको सस्टेन कर रहा है, इनको मेंटेन कर रहा है, इक्विप कर रहा है, ट्रेन कर रहा है, इनको ऑर्डर दे रहा है, इनको डायरेक्ट कर रहा है कि इन्होंने क्या काम करना है और किस वक्त करना है। क्योंकि बगैर डायरेक्शन के ये इनके जो टेररिस्ट अटैक्स हैं वो बेमानी हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे अभी दासू डैम के ऊपर जो अटैक हुआ है, अगर वो इस वक्त ना होता तो इसका इम्पैक्ट ही और होना था, और इस ख़ास वक्त में अगर जो हुआ है तो ज़ाहिर बात है कि किसी ने इनको बताया है कि आपने इस टाइम पे ये काम करना है। तो डेफिनेटली एक स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन जो है वो इनको Hindustan ही दे रहा है। तो CPEC डिस्टेबलाइज होगा और उसके ऊपर हमले होंगे, टेररिस्ट अटैक्स होंगे, और जब CPEC डिस्टेबलाइज होगा तो बीआरआई जो कि चाइना का बहुत बड़ा इकोनॉमिक जगरनॉट है, उसको रोकने में, उसको डिले, डिस्टर्ब और डिस्ट्रॉय करने में उनको कामयाबी हासिल होगी। और हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि बीआरआई के ऊपर अमेरिका और इंडिया के इंटरेस्ट जो हैं उसको रोकने के ऊपर वो कन्वर्ज करते हैं, और अमेरिका का ये एक स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव है कि उसने बीआरआई को उस तरह से एक्सपेंड नहीं होने देना, उस तरह से प्रोग्रेस नहीं करने देना जैसा कि चाइना ने इसको अनाउंस किया है। और दूसरा ये है कि चाइना को और Pakistan को रोकने के लिए और बीआरआई और CPEC को रोकने के लिए अब ये और भी ज़्यादा जो है टेररिस्ट अटैक्स आएंगे। और आप नोट करें कि गिलगित बल्तिस्तान से लेकर Punjab, KP, Sindh, Balochistan, right up to the Makran coast, ये सारे टेररिस्ट अटैक्स जो हैं ये दोबारा आने शुरू होंगे।
जो चाइनीज ने रिएक्ट किया, आप इसको कैसे देखते हैं कि उन्होंने पहले वो दासू प्रोजेक्ट पे कह दिया कि हम सारे पाकिस्तानियों को निकाल रहे हैं, फिर उन्होंने कहा नहीं हम अब रख रहे हैं, फिर थोड़ी देर काम रोक दिया, फिर उन्होंने बड़े इसको बड़ा प्रेशराइज किया Pakistan को, उनके प्राइम मिनिस्टर का फोन आया और हमारे वजीर खारजा खराज मिल रहे थे वो जो चीनी जो बेचारे जख्मी हुए। तो ये बताइएगा जो चीनियों का रिएक्शन है, ऐसे लगता है कि जो अपने मकासद अचीव करना चाह रहा था वो तो अचीव कर गया, लेकिन हमने दो सिक्योरिटी डिवीजन रेज की हुई हैं CPEC के लिए, उसके पाक चीन ताल्लुकात पे क्या असर पड़ सकता है? वो ज्यादा हमें प्रेशराइज कर सकते हैं कि भाई हमारी सिक्योरिटी को मेंटेन करें। और दूसरा सर, अगर इस तरह चीनियों पे हमला होता है तो वो कहीं जो जो दूसरा इन्वेस्टर है वो तो ये कह सकता है कि अगर चीनी सिक्योर नहीं है तो हमें तो ऑलरेडी सिक्योरिटी नहीं मिलेगी, हम कैसे होंगे?
अगर CPEC खुदा न खास्ता खाकम बदहन अगर ये फेल हो जाता है या इस पर बिल्कुल डिले डिस्टर्ब हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो सारी दुनिया में मैसेज ये जाएगा कि चाइनीज़ जहाँ पे भी जाते हैं अगर उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए तो उसके प्रोजेक्ट्स फेल हो जाते हैं। कि ये इसको यहाँ पे रोकना अमेरिका का और इंडिया का ये एक बहुत जॉइंट इंटरेस्ट है। और आप अभी ये ख्याल रखिएगा कि Pakistan जो है, Pakistan का CPEC जो है, ये इस वक्त क्रॉस हेयर्स में है इंटरनेशनल फोर्सेस के लिए, जो कि चाइना को रोकना चाहते हैं। Those who want to circumscribe China's rise, they want to contain and manage China's rise. और Pakistan को इसके लिए बहुत ज़्यादा मोहतात होना पड़ेगा। It must always keep its guard up. और ये जो जो टूल्स ये इस्तेमाल करेंगे वो ये टेररिस्ट ग्रुप्स हैं जो कि अफगानिस्तान के अंदर बैठे हुए हैं और उनके स्लीपर सेल जो कि Pakistan के अंदर हैं।
Pakistan के अंदर जब भी कोई छोटी या बड़ी आतंकवाद की घटना होती है, Pakistan को यह आदत है कि उसमें उसको भारत का ही हाथ दिखाई देता है। भारत को कभी अकेले ही इल्ज़ाम लगाता है या फिर कहता है कि भारत के साथ इस साजिश में अमेरिका, अफगानिस्तान या इजराइल भी शामिल हैं। Pakistan की यह बात अब कोई सुनने वाला नहीं है, इसलिए अपने बात में वजन बढ़ाने के लिए Pakistan चीन को भी इसमें शामिल कर लेता है। Pakistan यह कहता है कि यह जो घटना हो रही है आतंकवाद की Pakistan के अंदर, इसका मकसद न केवल Pakistan की छवि को खराब करना बल्कि Pakistan चीन की दोस्ती में दरार भी पैदा करना है। खासकर Pakistan के अंदर जो चीन का CPEC प्रोजेक्ट चल रहा है, जिसके बारे में Pakistan बहुत बड़ी बड़ी बातें करता है, उसको नुकसान पहुंचाना ही भारत और अमेरिका का मुख्य टारगेट है। आपको यह बताते चले कि Pakistan यह कहता है कि अफगानिस्तान के 70% भाग में तालिबानियों का कब्जा हो चुका है और वे तालिबानी Pakistan के समर्थक हैं। अगर 70% हिस्से पर तालिबानियों को कब्जा है और Pakistan कहता है कि वहीं से आतंकवादी अफगानिस्तान से Pakistan में आते हैं, तो फिर तालिबानी कैसे उन आतंकवादियों को जो भारत समर्थक है Pakistan में आने देता है। Pakistan यह भी कहता है कि Pakistan अफगानिस्तान सीमा पर उसने बाड़ लगा दिया है और कंटीलों तारों का और फिर ऊपर से सेना के वहाँ पर सुरक्षा भी है, तो अगर सेना की सुरक्षा हो और कटीले तारों का बाढ़ हो तो फिर कैसे आतंकवादी Pakistan के भीतर प्रवेश कर जाते हैं। इससे लगता है कि जो भी Pakistan कहता है भारत के खिलाफ वह सब झूठा बकवास है। दरअसल हकीकत यह है कि Pakistan के खिलाफ ही कई गुट, जिसमें तालिबान का भी एक तहरीक तालिबान गुट है या बलोच मूवमेंट है या सिंध मूवमेंट है, ये सारे लोग पाकिस्तानी सेना के अत्याचार से तंग आकर उन्होंने हथियार उठा लिया है और वे भी आए दिन घटनाओं का अंजाम देते हैं। लेकिन अभी हाल में ही जो चीनी इंजीनियर्स पर, जिसमें 9 चीनी इंजीनियर्स मारे गए हैं जो एक बस से यात्रा कर रहे थे और उसके बाद उसमें Pakistan के सुरक्षा बल जवानों के भी हताहत होने की खबरें आई हैं। यह CPEC पर काम चल रहा था और वहीं से काम करके, एक CPEC का डेसू डैम है, वहीं से काम करके इंजीनियर्स लौट रहे थे। इसमें जो हमले की जिम्मेवारी है वह ETIM East Turkmenistan Islamic Movement नामक संगठन ने लिया है। यह ETIM एक ऐसा संगठन है जो चीन के खिलाफ लड़ रहा है। चीन में जो जियांग प्रांत में उइगर मुसलमानों पर जो चीन द्वारा अत्याचार किया जाता है, यह उनके खिलाफ यह आतंकी गुट लड़ रहा है और उन्होंने ही चीनी इंजीनियर्स के खिलाफ यह कार्रवाई की। लेकिन Pakistan को हमेशा भारत का ही हाथ दिखाई देता है। Pakistan को अपने घर को ठीक करने की जरूरत है, न कि हर बात में भारत पर इल्जाम लगाने का। भारत तो इल्जाम सह लेगा या भार-, भारत अपनी सफाई पेश करेगा, लेकिन Pakistan के भीतर जो घटनाएं बढ़ती जाएंगी उसका क्या होगा? क्योंकि अगर अभी लगाम नहीं लगाएगा तो भविष्य में और बड़ी घटनाओं के लिए Pakistan को तैयार रहना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।